तो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यार से खूबसूरत से प्लेटफॉर्म पे जिसका नाम है JR College. तो यार कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग एकदम बढ़िया होंगे, आप लोग की पढ़ाई एकदम बढ़िया चल रही होगी। सही बात है, ठीक है, बढ़िया चलनी ही चाहिए क्योंकि आपके एग्जाम आने वाले हैं। अ, शायद वन मंथ भी नहीं रहेगा आपका, फेब लास्ट में एग्जाम है, तो अच्छे से फोर्थ ईयर में अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करो। सही बात है। इस चैनल पे हम लोग इलेवंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को सारे के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे हैं। सही बात है, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स की टीम है हमारे पास। इसमें मैं अपनी बात करूँ तो बच्चों मैं आप लोग को पढ़ा रहा हूँ 12th biology, ठीक है। एक सेकंड, माइक भूल गया था मैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, माइक रहेगा तो अब आवाज आ रही होगी, ठीक है, बराबर से, सही है। सो, हम लोग ने स्टार्ट किया हुआ था हमारे 12th biology का, 12th biology start की हुई थी और हमारे 12 चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप लोग ने नहीं देखे तो जरूर से देख लो बच्चों, टाइम बहुत ही कम बचा हुआ है, तो उन लेक्चर्स को फटाफट देखकर खत्म करो, अपने नॉलेज को फटाफट बढ़ाओ और कंसेप्ट को बिल्ड करो और अपने आंसर्स को रेडी करो। सही बात है, क्योंकि एग्जाम में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस भी आएंगे तो आप लोग को अपने कंसेप्ट को भी अच्छे से रखना है। सही बात है। उसके साथ साथ आप में से कई बच्चे आगे चल के, अ, एमबीबीएस करना चाहोगे, नीट की प्रिपरेशन करना चाहोगे, तो उसके लिए भी आपके कंसेप्ट क्लियर रहना काफी ज्यादा जरूरी है। सही बात है, ठीक है। सो लेक्चर्स को देते रहो, देखते रहो पूरा का पूरा, अपना प्यार बनाए रखो, अपने दोस्तों तक शेयर करते रहना और लाइक जरूर से कर देना वीडियो को। सही बात है, ठीक है। तो जैसा कि आपको पता है कि 12 लेसन ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं और हम लोग ने स्टार्ट की, आज इस लेक्चर स्टार्ट करना है हम लोग को हमारा थर्टींथ लेसन जिसका नाम क्या है, organism and population, ठीक है। हमारा थर्टीन लेसन है। आगे के जो तीन लेसन है बच्चों, 13, 14, 15, ये तीनों के तीनों ईवीएस के लेसन है। सही है, मतलब इन्वायरमेंट के बारे में सीखेंगे, हमारा इन्वायरमेंट का क्या रिश्ता है, इन्वायरमेंट को कैसे कंजर्व किया जाए, बायोडाइवर्सिटी, यही सब है इस आगे के तीन लेसन में। सही बात है, तो इनको हम लोग समझेंगे, इतना हार्ड नहीं है समझना, सही है। तो जितनी जितनी मैं बातें आप लोग को बता रहा हूं, जितनी चीजें मैं आप यहां पे लिख कर लाया हूं, उसे आप समझेंगे, अपने दिमाग में लिखेंगे, अपने बुक में लिखेंगे और चीजों को याद रखेंगे। सही बात है, ठीक है। उसके साथ साथ आपका ये तीनों का तीनों लेसन एकदम अच्छे तरीके से बिल्ड हो जाएगा। समझ में आई बात, ठीक है। तो चलो स्टार्ट, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले एक बात आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग ने अभी तक हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो इसे जरूर से करेंगे। बहुत सारे अच्छे अच्छे कोर्सेस आए हुए हैं उसके ऊपर जो आप लोग के लिए बेनिफिशियल होंगे। आप अपने भाई बहन को रिकमेंड कर सकते हैं, अपने दोस्तों को रिकमेंड कर सकते हैं। सही बात है, ठीक है। और यदि आपको कोई भी डाउट होता है बायोलॉजी में, इतना मैंने आप लोगों को चीजें पढ़ाई, तो कोई भी डाउट होता है तो आप आ सकते हैं मेरे Instagram पे, ये मेरे Instagram का आईडी है, ठीक है। आप यहाँ पे आके मुझे मैसेज कर सकते हैं, मुझे फॉलो भी कर सकते हैं और अपने ढेर सारा प्यार अपना मेरे तरफ पहुंचा सकते हैं। क्लियर है? तो चलो चालू, चालू करते हैं बच्चों आज का लेसन। देखो लेसन का नाम क्या है, organism and population. तो पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं आप लोगों को देना चाहता हूं कि आखिरकार ये नाम आया कहां से और बेसिकली इस पूरे के पूरे चैप्टर में हमें करना क्या है। सही बात है। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देखो, देखो आप लोग बचपन से बायोलॉजी पढ़ रहे हो, सही बात है, सिक्स सेवन से आप लोगों को हल्की हल्की बायोलॉजी शुरू हो गई थी। तो आप लोगों ने एक चीज जरूर से पढ़ी होगी बचपन से कि इस दुनिया में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वो वायरस हो, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म सेल्स से बना हुआ है, ठीक है। जितने भी दुनिया में लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सारे के सारे किससे बने हुए हैं? सेल से बने हुए हैं। तो क्या मैं कह सकता हूं कि सेल क्या है? हमारा स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट है। हमारे बॉडी का जो भी फंक्शनल यूनिट है, जो भी स्ट्रक्चरल यूनिट है, वो क्या है? हमारा सेल है। तो दुनिया में जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो किससे बने हुए हैं? सेल से बने हुए। अब सेल के अंदर ही हमारे सारे काम होते हैं। जो हमारा रेस्पिरेशन है वो भी सेल के अंदर हो रहा है, जो हमारा डाइजेशन है वो भी, मतलब मोस्ट ऑफ द हमारे सेल्स ही सब काम कर रहे हैं। सेल्स का ही ग्रुप है ना जो काम कर रहा है। अगर आप लोअर ऑर्गेनिजम्स में देखो, हायर ऑर्गेनिज्म में क्या होगा? सेल का ग्रुप बन गया, टिश्यू, टिश्यू का ग्रुप बन गया, ऑर्गन, और वो लोग काम कर रहे हैं। तो इनडायरेक्टली हम लोग कह सकते हैं कि छोटे लेवल पर सारा का सारा काम कौन कर रहा है? सेल्स कर रहे हैं। एनर्जी किसके अंदर बन रही है? सेल के अंदर बन रही है। समझ में आ रही बात? ठीक है। सो हमारे बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बेसिक कंपोनेंट क्या है? सेल, जो हम लोग बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। फिर हम लोग ने एक और चीज पढ़ी थी। अब देखो सेल भी कई प्रकार के हो सकते हैं, ये भी आप लोग को पता होना चाहिए। सेल कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे स्टेम सेल होता है हमारे अंदर, सही है, हमारे बॉडी में स्टेम सेल होता है, ठीक है। जर्म सेल होते हैं, जर्म सेल मतलब क्या? हमारे gonads, gonads are the germ cell ना, जैसे मेल में स्पर्म होगा, फीमेल में ओवम होगा, तो इन सेल्स को हम लोग जर्म सेल कहते हैं। उसके बाद और कौन से होते हैं? सोमैटिक सेल, ये सब हम लोग बचपन से पढ़ते हैं बच्चों। Somatic cell, these are the types of cells जो हमारे बॉडी में प्रेजेंट हो सकते हैं। सही बात है, इसको अपन ऊपर लिख लेते हैं क्योंकि अपने को थोड़ा सा जगह चाहिए। सही है, दिख रहा है, ठीक है। तो हमें, हम लोग ने पता पढ़ लिया इतना कि हमारे बॉडी में जितनी भी चीजें हैं वो सेल से बनी हुई है। फिर आप लोगों ने एक और चीज पढ़ी है कि सेल्स का बच्चों आगे चल के ग्रुप फॉर्म होता है। बहुत सारे ग्रुप्स, बहुत सारे सेल्स एक साथ आते हैं, एक ग्रुप बनाते हैं और वो एक सिमिलर सा फंक्शन परफॉर्म करते हैं, ठीक है। बहुत सारे सेल्स आकर एक सिमिलर सा फंक्शन क्या करेंगे, परफॉर्म करेंगे। ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स हम लोग टिश्यू कहते हैं बच्चों, ठीक है। ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, टिश्यू। तो what is mean by tissue? Tissue are the group of cells which have similar structure and perform similar function, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो टिश्यू है ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स है, ठीक है, ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स है जो क्या करते हैं, जिनका स्ट्रक्चर सेम टू सेम होता है, जिनका स्ट्रक्चर एक दूसरे से एकदम डिट्टो सेम होगा और उनका फंक्शन भी सेम होगा। समझ में आ रही बात, ठीक है। जैसे मान लो मेरे लंग्स के अंदर कोई टिश्यू है तो उन सबका फंक्शन क्या है, ऑक्सीजन को कलेक्ट करना और CO2 को रिलीज करना। मेरे स्टमक के अंदर कुछ टिश्यूज है तो उनका फंक्शन क्या है, सबका फंक्शन क्या है कि भैया डाइजेशन करना। समझ में आ रही बात, ठीक है। तो टिश्यू क्या है, a group of cells. Tissue is a group of cells which have similar structure and perform similar function. Clear बात है। उसके बाद हम लोग ने पढ़ा है कि भाई टिश्यू भी आगे चल के बहुत सारे टिश्यूज, टिश्यू हम लोग ने पढ़ा है ना, कहीं कनेक्टिव टिश्यू होता है, कहीं एपिथेलियल टिश्यू होता है, समझ में आ रही बात, ठीक है, कहीं मस्कुलर टिश्यू होता है। तो ऐसे बहुत सारे टिश्यूज जब एक साथ मिलते हैं तो क्या बनाते हैं, ऑर्गन बनाते हैं। ये सब हम लोग बचपन से पढ़ते हैं ना, ठीक है। तो बहुत सारे सेल्स टिश्यू बनाते हैं ग्रुप बना के, और बहुत सारे टिश्यूज जब आते हैं तो वो क्या बनाते हैं, आगे चल के ऑर्गन बनाते हैं। सही है। जैसे हमारे बॉडी में स्टमक एक ऑर्गन है, स्मॉल इंटेस्टाइन एक ऑर्गन है, हार्ट एक ऑर्गन है, लंग्स एक ऑर्गन है। तो ये सब चीजें ऑर्गन किससे बनी हुई है, ग्रुप ऑफ टिश्यूज से। बहुत सारे टिश्यूज एक साथ आए हैं, एक साथ मिले हैं और वो क्या बनाए हैं, ऑर्गन बनाए हैं। बात समझ में, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप क्या होता है बच्चों, बहुत सारे ऑर्गन एक साथ आकर वो बनाते हैं ऑर्गन सिस्टम। सही है, ये भी हम लोग ने पढ़ा है ना, ठीक है, कि बहुत सारे ऑर्गन्स एक साथ मिलकर एक ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं। जैसे हमारे बॉडी में रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, हमारे बॉडी में रेस्पिरेटरी सिस्टम है। अब रेस्पिरेटरी सिस्टम को ही देख लो, रेस्पिरेटरी सिस्टम में बहुत सारे अलग अलग इन्वॉल्व, अलग अलग ऑर्गन्स इन्वॉल्व है। जैसे हमारा माउथ एक ऑर्गन है, सही है, फिर हमारे यहाँ पे आता है फेरिंग्स आता है, ठीक है, उसके बाद लैरिंग्स आता है, फिर ट्रैकिया आता है, फिर ब्रोंकाई आता है, ब्रोंक्यूल्स आता है, लंग्स आता है। ये सब क्या है, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स है, और ये हर ऑर्गन मिलकर साथ में काम कर कर एक पूरा का पूरा ऑर्गन सिस्टम बना रहे हैं। जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया रेस्पिरेटरी सिस्टम, वैसे ही डाइजेस्टिव सिस्टम है, सही है। सबसे पहले डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारा माउथ आता है, उसमें बक्कल कैविटी आती है, फिर यहाँ पे ओसोफेगस आता है, ओसोफेगस के बाद यहाँ पे स्टमक आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सारी चीजें किसके अंदर आएंगी, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम। सही बात है। तो मेरे कहने का अर्थ ये है कि ज्यादा हिंदी हो गया ना अर्थ, ठीक है, कोई बात नहीं। मेरे कहने का मतलब यह है बच्चों कि बहुत सारे ऑर्गन्स मिल मिलकर मिल मिलकर क्या बनाते हैं, एक ऑर्गन सिस्टम का फॉर्मेशन करते हैं। सही बात है। सो ऑर्गन सिस्टम बना दिया। अब इतनी चीजें तो हम लोग ने बचपन से पढ़ी हुई है। बच, बट ये जो चार्ट है ना बच्चों, इसके आगे भी जाता है, ये जो चार्ट है, ये जो डायग्राम है, ये इसके आगे भी जाएगा। सही बात है। इसके एग्जाम्पल मैं नहीं लिख रहा, आप लोग खुद से लिख लेना, ठीक है। ऑर्गन के एग्जाम्पल लिख लेना, स्टमक हो गया, लंग्स हो गया, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, ये सब ऑर्गन के एग्जाम्पल है। ऑर्गन सिस्टम में क्या लिखोगे, respiratory system, digestive system, reproductive system, समझ रहे हो, ऑस्कुलेटरी सिस्टम, ये सारे के सारे सिस्टम किसके अंदर आएंगे, आपके ऑर्गन सिस्टम में आएंगे। नाउ नेक्स्ट ऑर्गन सिस्टम, देखो बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम जब मिलते हैं, सारे के सारे ऑर्गन सिस्टम आपके बॉडी में है, जब वो मिलते हैं तो बनता है बच्चों एक ऑर्गेनिज्म। कौन बनता है, एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनता है, मतलब एक इंसान बनता है या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी ऑर्गेनिज्म वहां पे फॉर्म होता है। मतलब मान लो मेरा डाइजेस्टिव सिस्टम एक साथ आया, रेस्पिरेटरी सिस्टम एक साथ आया, अपना रिप्रोडक्टिव सिस्टम एक साथ आया, सही बात है। तो ये सारे के सारे सिस्टम जब एक साथ आए, सर्कुलेटरी सिस्टम आ गया, तो जब ये सारे के सारे सिस्टम्स एक साथ आए तो क्या बन गया, एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म, यानी एक मेरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हो गया। So this is known as organism. सही बात है। नाउ इसके आगे भी चार्ट है, इसके आगे भी चार्ट है, बहुत बड़ा चार्ट है, अभी हम लोग पढ़ेंगे। देखो बहुत सारे ऑर्गेनिज्म, जब बहुत सारे ऑर्गेनिज्म एक साथ आएंगे ऑफ अ सिमिलर स्पीशीज, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म जब एक साथ आएंगे सेम स्पीशीज के और एक स्पेसिफिक एरिया में, क्या बोला मैंने, ठीक है, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स, बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स, मान लो एक स्पेसिफिक एरिया है, एक एरिया है, ठीक है, कोई भी एक एरिया का एग्जांपल ले लो, मान लो मुंबई एक एरिया है, ठीक है, तो मुंबई एरिया में एक सिमिलर स्पीशीज के ऑर्गेनिजम्स का जो ग्रुप होगा ना, उस ग्रुप को बच्चों हम लोग कहेंगे पॉपुलेशन। क्या कहेंगे, पॉपुलेशन। थोड़ा अच्छे से लिखता हूं इसको।
We call it a population, ठीक है। So what is mean by population? Population का डिफरेंस डेफिनेशन लिखेंगे यहाँ पे। इसका डेफिनेशन ये है बच्चों, it is a it is a group of organism, it is a group of organism of same species, of same species in a specific area. समझ रहे हो? ठीक है, तो मतलब एक स्पेसिफिक एरिया में, जैसे मैं जहां पे रहता हूं बोईसर में रहता हूं, ठीक है, तो बोईसर एक स्पेसिफिक एरिया है, इस एरिया में कितने लोग रहते हैं, समझ रहे हो, और वो भी सेम स्पीशीज के। ऐसा नहीं मैं कर सकता हूं कि मान लो मैं ह्यूमन की पॉपुलेशन को काउंट कर रहा हूं, सही बात है, मैं ह्यूमन की पॉपुलेशन को काउंट कर रहा हूं और उसके अंदर मैं चूहे, बिल्ली, कुत्ते सबको काउंट करने लगूंगा, ऐसा नहीं कर सकता मैं। मैं सिर्फ एक ही स्पीशीज को काउंट करूंगा, दैट इज ह्यूमन. अगर मैं डॉग की पॉपुलेशन की बात करूंगा तो मैं सिर्फ डॉग को ही काउंट करूंगा, ना कि मैं ह्यूमंस को काउंट करूंगा, ना ही मैं रैट को काउंट करूंगा, समझ रहे हो। अलग अलग ऑर्गेनिज्म को काउंट नहीं करना है, सेम स्पीशीज के ऑर्गेनिज्म को आपको काउंट करना है एक स्पेसिफिक एरिया में, सही बात है, एक स्पेसिफिक एरिया। अब ये एरिया कौन डिफाइन करेगा, अब ये एरिया कौन चूज करेगा बच्चों? ये चूज करेगा आपका ऑब्जर्वर, जो भी स्टडी करना चाह रहा है, ठीक है, जो भी जिस भी एरिया पे स्टडी करना चाह रहा है वो चूज करेगा। मान लो मेरे को इंडिया पे स्टडी करना है, पूरे इंडिया पे स्टडी करना है तो भैया इंडिया में कैसे कैसे लोग रहते हैं, तो मेरी जो पॉपुलेशन का स्पेसिफिक एरिया क्या हो जाएगा, इंडिया हो जाएगा। अगर मुझे सिर्फ महाराष्ट्र को स्टडी करना है तो मेरा स्पेसिफिक एरिया क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र हो जाएगा। अगर मुझे सिर्फ बोईसर को स्टडी करना है तो मेरा स्पेसिफिक एरिया बोईसर हो जाएगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो स्पेसिफिक एरिया किसके ऊपर डिपेंड करता है, जो ऑब्जर्वर उसको ऑब्जर्व कर रहा है, जो भी ऑब्जर्वर पॉपुलेशन को ऑब्जर्व कर रहा है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कौन से एरिया को चूज करे, समझ में आई बात, ठीक है। So what is mean by population समझा दिया मैंने आप लोग को। It is a group of organism, ठीक है, it is a group of organism of same species, एक ही स्पीशीज के होने चाहिए, फैक्ट ये है, ठीक है, एक ही स्पीशीज के organisms in a specific area, this is known as population. तो पॉपुलेशन का मतलब समझ में आ गया, समझ में आ गया, ठीक है। अब मान लो यहाँ मेरे एरिया में, मान लो मैं बोईसर में रह रहा हूँ, ठीक है, बोईसर में रहता हूँ, मान तो मान मानना क्या है इसमें। अब यहाँ पे ह्यूमंस की एक पॉपुलेशन है, ठीक है, मान लो यहाँ पे ह्यूमंस की एक पॉपुलेशन है और साथ ही साथ में डॉग्स की भी कुछ पॉपुलेशन होगी, कैट्स की भी कुछ पॉपुलेशन होगी, सही बात है, रैट की भी पॉपुलेशन होगी, कॉकरोच की भी पॉपुलेशन होगी, सही बात है। अब इन सबसे मेरा इंटरैक्शन होगा, मेरा इंटरैक्शन होगा ना, डॉग को मैं रोटी खिलाऊंगा तो वो मेरे को मेरी हेल्प करेगा, सही बात है, हेल्प मतलब मुझे आ, समझ लो प्रोटेक्शन देगा, कहीं यहाँ कोई मेरे को मारे वारेगा नहीं, मतलब समझ लो, ठीक है, ठीक है। अगर जो चूहा है मेरे घर में, ठीक है, चूहा क्या करेगा, मेरा कपड़ा काट देगा तो मैं उसको मारने के लिए दौड़ूंगा, ये उसकी मेरी इंटरेक्शन है। जो कॉकरोच है वो मेरे घर में रहकर बीमारियां कॉज करेगा, समझ रहे हो, मेरा ही खाना खाएगा, मुझे बीमारियां कॉज करेगा, समझ रहे हो। सो ये सब क्या है, ये मेरा और दूसरे पॉपुलेशन के प्रति क्या है, इंटरैक्शन है। इंटरैक्शन है ना, इंटरैक्शन मतलब क्या, मैं दूसरे पॉपुलेशन से इंटरैक्ट कर रहा हूं, मैं डॉग के साथ इंटरैक्ट कर रहा हूं, मैं कैट के साथ इंटरैक्ट कर रहा हूं, समझ रहे हो, ठीक है। तो इस इंटरैक्शन को, ये जो इंटरैक्शन है अलग अलग स्पीशीज का, इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं बच्चों, इसे हम लोग कहते हैं कम्युनिटी। इसे हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, कम्युनिटी, समझ रहे हो। तो कम्युनिटी मतलब क्या, कम्युनिटी मतलब अलग अलग स्पीशीज की पॉपुलेशन, अलग अलग। मान लो यहाँ पे डॉग की कुछ स्पीशीज है और मान लो यहाँ पे कैट की कुछ स्पीशीज है। अब इन दोनों के बीच में इंटरेक्शन होगा, है ना। डॉग दौड़ाता है कैट को, कैट भागती है, कैट ऊपर चढ़ जाती है, फिर डॉग को ऐसे देखती है, समझ रहे हो, बोलती है आ जा ऊपर आके तो दिखा, समझ रहे हो। तो इन दोनों के बीच भी कुछ इंटरेक्शन हो रहा है, इन दोनों के बीच भी कुछ इंटरेक्शन हो रहा है। यहीं पे कहीं ह्यूमन की पॉपुलेशन होगी, इंसानों की पॉपुलेशन होगी, तो इंसान भी कैट के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, इंसान भी डॉग के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, सही बात है। तो इनके बीच का जो इंटरेक्शन है, अलग अलग पॉपुलेशन के बीच का जो इंटरेक्शन है, उसको हम लोग कहते हैं कम्युनिटी। बात समझ में आई, ठीक है। उसे हम लोग क्या बोलते हैं, कम्युनिटी। अब ये यहीं पे खत्म नहीं होता, और सुनो, देखो अब ये जितने भी कम्युनिटी है उसके अंदर सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म आ गए, किसी भी ऑर्गेनिज्म की हम लोग कम्युनिटी बना सकते हैं। पर ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है इन्हें हम लोग बायोटिक फैक्टर कहते हैं। जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है बच्चों, इन्हें हम लोग कहते हैं बायोटिक फैक्टर, सही है, ठीक है। ये पिंक कलर दिख रहा है तुम लोग को बोर्ड में, हाँ बराबर दिख रहा है, सही है, ठीक है। सो मैंने क्या बोला, ये जितने भी कम्युनिटी के ऑर्गेनिजम्स हैं ये सारे के सारे किसके अंदर आएंगे, बायोटिक फैक्टर में आएंगे। अब देखो बायोटिक फैक्टर एबायोटिक फैक्टर के साथ भी इंटरेक्शन करते हैं। जैसे मेरा इंटरेक्शन इस बोर्ड के साथ है, मेरा इंटरेक्शन इस पेन के साथ है, मैं लिख रहा हूं, समझ रहे हो। तुम्हारा इंटरेक्शन तुम्हारे मोबाइल फोन के साथ है, जो तुम्हारे घर में पंखा चल रहा है उसके साथ है, तुम्हारा जो बेड है उसके साथ है, सही है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो इंटरेक्शन है वो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ भी हो रहा है। मतलब बायोटिक का इंटरेक्शन, बायोटिक का इंटरेक्शन बच्चों एबायोटिक के साथ भी हो रहा है, एबायोटिक के साथ भी हो रहा है, ठीक है, एबायोटिक फैक्टर्स के साथ भी हो रहा है। तो ये जो दो इंटरेक्शन है, बायोटिक और एबायोटिक, इन इंटरेक्शंस को, इन इंटरेक्शन को एक साथ हम लोग कहते हैं बच्चों इकोसिस्टम, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम। तो समझ में आ गया इकोसिस्टम क्या होता है, पढ़ेंगे हम लोग इकोसिस्टम आगे कुछ लेक्चर्स में, पर अभी इतना समझ में आ गया इकोसिस्टम क्या होता है, ठीक है। समझ में आ गई कम्युनिटी क्या होती है। कम्युनिटी मतलब क्या है, अलग अलग पॉपुलेशन एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रही हैं, सही है। अलग अलग स्पीशीज की पॉपुलेशन एक दूसरे के साथ क्या कर रही है बच्चों, इंटरैक्ट कर रही है। This is nothing but our community. फिर कम्युनिटी सारे के सारे बायोटिक फैक्टर को कह लेंगे हम लोग।
हम बायोटिक फैक्टर भी एबायोटिक के साथ भी इंटरैक्ट करते हैं, ठीक है। जैसे मेरा इंटरेक्शन इस पेन के साथ है, मेरा इंटरेक्शन इस फोन के साथ है, ठीक है। ये फोन को मैं ऐसे ऐसे कुछ भी टच करूंगा तो ये रिस्पॉन्स करेगा ना मेरे को। ऐसा क्यों कर रहा है ये? बिकॉज मेरा इंटरेक्शन है इसके साथ, सही बात है। सो ये जो इंटरेक्शन है बच्चों एबायोटिक का, सॉरी बायोटिक का एबायोटिक के प्रति, इसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं? इकोसिस्टम। तो सिर्फ फोन इकोसिस्टम में नहीं आता, इकोसिस्टम में आपका लाइट आ गया, टेम्परेचर आ गया, वाटर आ गया, सैंड आ गया, एयर आ गया, जो आप सांस ले रहे हो ना, ऑक्सीजन ले रहे हो, ऑक्सीजन क्या है? एबायोटिक फैक्टर है। तो ये सब कुछ क्या है आपका पूरा का पूरा मिलाकर एबायोटिक और बायोटिक क्या मिलते हैं बच्चों? इकोसिस्टम बनाते हैं। So you get it, what is mean by ecosystem. समझ में आ गया इकोसिस्टम मतलब क्या होता है, समझ में आ गया कम्युनिटी क्या होती है, पॉपुलेशन क्या होती है, ऑर्गेनिज्म क्या होता है, सही है। तो इस लेसन में, इस लेसन में बच्चों बेसिकली हम लोग बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ ऑर्गेनिज्म के बारे में और पॉपुलेशन के बारे में। दैट्स व्हाई इस लेसन का नाम भी क्या है, ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, सही है। इसीलिए इस लेसन का नाम ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन रखा गया है, क्योंकि इस लेसन में हम लोग सिर्फ इन दोनों फैक्टर्स के ऊपर ही बात करेंगे। इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, कम्युनिटी क्या होती है, इकोसिस्टम क्या होता है, अगले कुछ चैप्टर्स में हम लोग बात करने वाले हैं। पर बेसिकली हमारा पूरा का पूरा चैप्टर पॉपुलेशन और ऑर्गेनिज्म के ऊपर ही डिपेंड होने वाला है, सही बात है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? एक चीज और सीख लो, ठीक है। अब आ जाओ डेफिनेशन ही सीख लेते हैं फटाक से, ठीक है। क्या होता है इकोसिस्टम, अभी मैंने आप लोगों को पढ़ाया। इकोसिस्टम का डेफिनेशन देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, interaction between abiotic and biotic factor, ठीक है। What is mean by ecosystem? Ecosystem is the interaction between abiotic और एबायोटिक। बायोटिक में कौन आ गए? आपकी पूरी की पूरी कम्युनिटी आ गई, सही है। आपकी पूरी की पूरी क्या आ गई? कम्युनिटी आ गई। कम्युनिटी मतलब क्या? कम्युनिटी मतलब अलग अलग पॉपुलेशन, अलग अलग स्पीशीज की पॉपुलेशन, ठीक है। मतलब अलग, मान लो डॉग की स्पीशीज है, मान लो हॉर्स, नहीं हॉर्स नहीं, हॉर्स तो अपन ज्यादा नहीं रखते, पर हॉर्स की भी पॉपुलेशन होती है, ह्यूमंस की पॉपुलेशन है, मान लो कैट की पॉपुलेशन है, मान लो कॉकरोच की पॉपुलेशन है, समझ रहे हो। तो अलग अलग पॉपुलेशन का इंटरेक्शन हमारे साथ हो रहा है, इस सबको क्या कहते हैं हम लोग? कम्युनिटी। और ये कम्युनिटी क्या बन गई आपकी? Biotic factor. अब आपकी बायोटिक फैक्टर एबायोटिक फैक्टर के साथ भी क्या कर रही है? इंटरैक्ट कर रही है। एबायोटिक फैक्टर कौन कौन से बच्चों? हम लोग एयर लिख सकते हैं, हम लोग लाइट लिख सकते हैं, हम लोग टेम्परेचर लिख सकते हैं, समझ रहे हो, ठीक है। हम लोग सॉइल लिख सकते हैं। ये सारे के सारे क्या है? Abiotic factor, most important abiotic factor जिसे हम लोग को इस लेसन के अंदर स्टडी करना है। और भी एबायोटिक फैक्टर है, माउंटेन्स हैं, रिवर्स हैं, रिवर के अंदर तो वाटर ही है खैर, पेन है, फोन है, आपका घर है, घर का आपका जो चद्दर है जिसके अंदर सो रहे हो आप लोग, ठीक है, वो भी क्या है? एबायोटिक फैक्टर ही है जिसका आपके साथ इंटरेक्शन हो रहा है। बात समझ में आई है?
बात समझ में आई है? ठीक है। So this is the ecosystem. Now what is mean by ecology? Ecology बच्चों ये जो वर्ड है ये एक साइंटिस्ट, साइंटिस्ट तो नहीं बोल सकते, एक इकोलॉजिस्ट ने दिया था जिसका नाम था अर्नेस्ट हैंकल, ठीक है। अर्नेस्ट हैंकल नाम का एक बंदा था, एक साइंटिस्ट है, जिनका नाम, जिन्होंने क्या दिया था, एक टर्म दिया था, that is ecology. Now what is mean by ecology? Ecology is the study of ecosystem, या फिर इसका अच्छा डेफिनेशन मैं आप लोगों को बना के देता हूं, अगर एग्जाम में आएगा तो ये तो नहीं लिख सकते ना आप लोग स्टडी ऑफ इकोसिस्टम, तो इसकी जगह आप ये लिख सकते हो बच्चों, ecology is the study of interaction, interaction between, between biotic and biotic. सुनो ध्यान से क्या बोल रहा हूं मैं, study of interaction between biotic and biotic और बायोटिक एंड एबायोटिक। तो what is mean by ecology? Ecology बच्चों एक स्टडी है, जैसे आप लोग बायोलॉजी पढ़ रहे हो ना, बायोलॉजी क्या है, ऑर्गेनिजम्स की स्टडी है, लिविंग थिंग की स्टडी है। वैसे ही इकोलॉजी क्या, किसकी स्टडी है? It is a study of interaction between biotic and biotic, मतलब एक पॉपुलेशन दूसरे पॉपुलेशन से कैसे इंटरेक्शन कर रही है वो भी इकोलॉजी का पार्ट है, और एक पॉपुलेशन या फिर एक बायोटिक एबायोटिक से कैसे इंटरेक्शन कर रहा है वो भी क्या है आपकी इकोलॉजी। सही बात है। सो इकोलॉजी का अच्छा डेफिनेशन क्या बन जाएगा आपका, it is a study of interaction between किसके किसके बीच का, बायोटिक एंड बायोटिक और biotic and abiotic, biotic biotic का और बायोटिक एबायोटिक का, दोनों की स्टडी, दोनों के बीच के जो इंटरेक्शन है उसको हम लोग पढ़ते हैं किसके अंदर, इकोलॉजी के अंदर। सही बात है। और इकोसिस्टम आप लोगों को समझा दिया, इकोसिस्टम मतलब क्या है, interaction between biotic and abiotic, biotic और एबायोटिक के अंदर क्या इंटरेक्शन हो रहा है, that is nothing but your ecosystem. बात समझ में आई? ठीक है। अब मैं आप लोगों को बच्चों कुछ और चीज समझा रहा हूं, आप समझने ही पड़े हो, समझने ही बैठे हो, तो बायोम और बायोस्फीयर भी समझ लो क्या होता है। देखो अभी तक हम लोग ने क्या सीखा, अभी तक हम लोग ने इकोसिस्टम सीखा, सही है। अभी तक हम लोग ने इकोसिस्टम पढ़ा कि इकोसिस्टम क्या होता है, बात समझ में आई? ठीक है। क्या होता है इकोसिस्टम? मान लो एक पॉन्ड है, सपोज ये एक पॉन्ड है, पॉन्ड, पॉन्ड समझते हो ना, एक तालाब है, ठीक है, तालाब लिख दूं यहाँ पे, तालाब, इतना अच्छा नहीं लग रहा यार, ठीक है, वैसे हिंदी में पेपर नहीं लिखना है तुम लोगों को टेंशन मत लो, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल ये एक पॉन्ड है। अब पॉन्ड के अंदर यहाँ पे मान लो फिशेस की कुछ पॉपुलेशन है, या फिर इससे अच्छा ना नाम ही लिख देता हूँ, मान लो हियर इज अ पॉपुलेशन, कुछ फिश की कुछ पॉपुलेशन है, ठीक है। फिर यहाँ पे फ्रॉग्स की कुछ पॉपुलेशन है, सपोज दैट इसके अंदर फिक्स की, फिशेस की कुछ पॉपुलेशन इस पॉइंट के अंदर, फ्रॉग्स की कुछ पॉपुलेशन है, सही बात है। और मान लो कुछ एक्वाटिक प्लांट्स हैं, ऐसे प्लांट्स है, मान लो लोटस है, लोटस, लोटस उगता है ना तालाब में, तो मान लो इसके अंदर लोटस है, बहुत सारे लोटस की कुछ पॉपुलेशन है। लोटस क्या है? It is a plant, सही बात है, ठीक है। देयर आर सम बैक्टीरियाज, इसके अंदर कुछ बैक्टीरियाज है, बैक्टीरियाज की कुछ पॉपुलेशन, सही बात है। अब क्या इन सब का एक दूसरे के ऊपर इंटरेक्शन होगा? बिल्कुल होगा। देखे रहो, देखे रहोगे आप लोग, ये फ्रॉग कभी उसके लोटस के ऊपर जाके बैठ जाएगा, सही है। ये पॉपुले जो बैक्टीरिया से ये इस प्लांट को खाएंगे नीचे नीचे से, सही है। फिशेस, फिशेस को हम लोग पकड़े खा जाएंगे, समझ रहे हो। तो इन सबके बीच में कुछ ना कुछ इंटरेक्शन हो ही रहा है। साथ ही साथ इनका इंटरेक्शन बच्चों पानी के साथ भी है। इनका इंटरेक्शन, यहाँ जो पानी है ना, यहाँ जो पानी है, इस पानी के साथ भी तो इंटर, इनका इंटरेक्शन है। अगर ये पानी ना होता तो क्या ये फिशेस यहाँ होते? क्या ये फ्रॉग यहाँ होते? क्या ये एक्वाटिक लोटस यहाँ पे होता? क्या ये बैक्टीरिया यहाँ पे होता? नहीं होते, सही है। तो देखो यहाँ पे वाटर भी है बच्चों, यहाँ पे क्या है? वाटर भी है। Water is a abiotic thing, these are the biotic thing, सही है। तो देखो इसकी अलग पॉपुलेशन है, फ्रॉग, फ्रॉग की अलग पॉपुलेशन है because it it is a different species, fish की अलग पॉपुलेशन है, लोटस की अलग पॉपुलेशन है, बैक्टीरिया की अलग पॉपुलेशन है, पर सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट कर रहे हैं। साथ ही में सारे के सारे पॉपुलेशंस एक वो एबायोटिक थिंग यानी वाटर के साथ भी इंटरेक्शन कर रहे हैं। So this is a complete ecosystem. इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, ये आपका क्या है, एक टाइप का इकोसिस्टम है। समझ में आ रही बात? ठीक है, मान लो ये क्या है आपका कंप्लीट इकोसिस्टम। सिमिलरली एक और इकोसिस्टम इमेजिन करो, imagine a ecosystem of desert. मान लो एक डेजर्ट एरिया है, डेजर्ट एरिया है, तो ये एक डेजर्ट एरिया है, उसका इकोसिस्टम थोड़ा सा इमेजिन करो। अब डेजर्ट एरिया में क्या क्या है भैया? कैक्टस के प्लांट है, सही है, कैक्टस के प्लांट की कुछ पॉपुलेशन है, कैमल्स की पॉपुलेशन है, सही है, कैमल्स की पॉपुलेशन है, सही है। फिर यहाँ पे डेजर्ट रैट होते हैं, डेजर्ट रैट्स की कुछ पॉपुलेशन है, सही है। और भी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स होते हैं ना, स्कॉर्पियंस होते हैं वहां पे, स्कॉर्पियंस, बिच्छू, ठीक है, उनकी कुछ पॉपुलेशन है। तो डेजर्ट में, डेजर्ट एक एनवायरनमेंट है जहां पे इन सबकी अलग अलग पॉपुलेशन रह रही है, सही बात है। अगर मान लो ये डेजर्ट ना होता, अगर यहाँ पे भारी बारिश होती, बहुत बारिश होती इस एरिया में, तो क्या यहाँ पे कैक्टस होते? नहीं होते। क्या यहाँ पे कैमल्स होते? नहीं होते। कैमल्स वैसे उठा के लाया जाता है अलग अलग जगहों पर, पर नॉर्मली कैमल्स आपको डेजर्ट में ही मिलेंगे, ठीक है। क्या आपको डेजर्ट रैट देखने के लिए मिलते? नहीं देखने के लिए मिलते। क्या आपको स्कॉर्पियन देखने के लिए मिलते? बिल्कुल नहीं देखने के लिए मिलते। कुछ स्पीशीज मिलती है, पर कुछ स्पीशीज आपको सिर्फ और सिर्फ डेजर्ट में मिलती है। मैं उस स्पीशीज की बात करूं जो डेजर्ट में मिलती है, सही बात है, ठीक है। सो इसका मतलब क्या है बच्चों कि डेजर्ट में डेजर्ट में ये जितने भी अलग अलग पॉपुलेशंस हैं, जो अलग अलग पॉपुलेशंस हैं, ये एक दूसरे के साथ तो इंटरेक्शन कर ही रहे हैं, लेकिन ये डेजर्ट के सैंड के साथ भी तो इंटरेक्शन कर रहे हैं, ये डेजर्ट का जो क्लाइमेट है, सैंड है, उसके साथ भी तो इंटरेक्शन कर रहे हैं। सही बात है, ठीक है। सो मान लो ये क्या हो गया, ये आपका क्या हो गया, एक इकोसिस्टम। ये क्या हो गया बच्चों, आपका एक इकोसिस्टम। वही मान लो एक दूसरा इकोसिस्टम है, एक और एग्जाम्पल ले लो आप लोग, क्या, ठीक है, मान लो एक और इकोसिस्टम है, लेकिन बनाए कहाँ, जगह तो कम है। चलो इसको मिटा रहा हूं मैं, इसको मिटा रहा हूं, इसको थोड़ा सा शिफ्ट कर रहा हूं, ठीक है, इसको भी थोड़ा सा अपन शिफ्ट करते हैं, ठीक है, इसको यहाँ लेके आते हैं। अब मान लो एक और इकोसिस्टम है, सपोज एक ट्री है, सपोज एक ट्री है मस्त बड़ा सा, ठीक है, एक ट्री है। अब इस ट्री के ऊपर, इस ट्री के ऊपर बीटल्स रहती हैं, बीटल्स, ऐसे बीटल्स रहती है बड़ी सी, ऐसे इनके एंटीना लगे और ऐसे यहाँ पे पंख है। सही बात है। तो चलो मैं बना नहीं रहा, मैं लिख देता हूँ डायरेक्टली। इस ट्रीज के ऊपर बच्चों कुछ बीटल्स की पॉपुलेशन रहती है, सही बात है। इसके ऊपर कुछ बटरफ्लाइज की पॉपुलेशन रहती है, सही बात है, बटरफ्लाइज की पॉपुलेशन रहती है, सही है। फिर इसी पेड़ के ऊपर और भी बहुत सारे जानवर रहते हैं, जैसे और भी होते हैं ना यार, कौन कौन से होते हैं इस पेड़ के खुद कुछ होंगे, ठीक है, यहाँ पे कुछ फ्रूट्स लगे हुए हैं, सही है। फिर और कौन कौन से होते हैं, गिलेरियां होती है, ठीक है, गिलहरी भी पेड़ के ऊपर रहती है। तो मान लो वो सब भी पॉपुलेशन यहाँ पे है। अब सबका इंटरेक्शन सबके साथ हो रहा है। ये पेड़ भी क्या है, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है ना, तो ये भी बायोटिक है, ये भी बायोटिक है, ये भी बायोटिक है, तो ये सबका इंटरेक्शन एक दूसरे के ऊपर हो रहा है। यहाँ पे कुछ क्रो है, कौवे है, मान लो कौवे भी है जो अपना घर, अपना जो घोंसला है वो इसके ऊपर बनाया हुआ है। तो बहुत सारे अलग अलग ऑर्गेनिजम्स हैं जो इस पेड़ के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, बट इन सबका इंटरेक्शन बच्चों पानी के, हवा के साथ भी तो हो रहा है, एयर के साथ भी तो हो रहा है, सबको सांस लेना है ना, तो सबका इंटरेक्शन एयर के साथ भी हो रहा है। तो मतलब बायोटिक एबायोटिक के साथ क्या कर रहा है, इंटरेक्शन कर रहा है। So it is also a type of a ecosystem, सही बात है। तो अभी तक हम लोगों ने इकोसिस्टम ही पढ़ा है। अब बताओ सर कि बायोम क्या होता है। देखो बच्चों, मान लो, मान लो ये जितनी भी चीजें हैं, ये जितनी भी चीजें हैं, ये एक छोटे से एरिया में, मान लो अपना इंडिया है, इंडिया, इंडिया। अब इंडिया के अंदर आपको पॉन्ड्स भी देखने के लिए मिल जाएंगे, इंडिया के अंदर आपको डेजर्ट भी देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे थार डेजर्ट है आपके राजस्थान में। इंडिया के अंदर ऐसे आपको पेड़ भी देखने के लिए मिल जाएंगे जहां पे ऐसे अलग अलग पॉपुलेशन है, सही है। तो और इंडिया में ज्यादातर जो क्लाइमेट है, जो चीजें हैं, वो ऑलमोस्ट सिमिलर सिमिलर सी होती है, ठीक है। कहीं कहीं पे बारिश कम ज्यादा होती है, पर ऐसा हम लोग मान के चलते हैं बच्चों कि ये एक ऐसी पॉपुलेशन है, ऐसी जगह है जहां पे जो रेनफॉल है, जो रेनफॉल है वो रेनफॉल और टेम्परेचर ऑलमोस्ट सेम है, ठीक है, ऑलमोस्ट मतलब ऑलमोस्ट सेम है।
समझ लो, 90-95% सबका सब कुछ सेम है, ऐसा मान लो। तो ऐसी एक कंप्लीट एरिया को, ऐसा एक कंप्लीट एरिया जहां पे इतने सारे अलग अलग इकोसिस्टम है और उनका rainfall temperature almost almost same है, तो ऐसी एक एरिया को हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, बायोम। ठीक है, ऐसे एक एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, बायोम। सो बायोम क्या है? Biome is a collection of ecosystem. बहुत सारे इकोसिस्टम का कलेक्शन है एक स्पेसिफिक एरिया में जहां पर रेनफॉल सिमिलर है, ऑलमोस्ट सिमिलर है और टेम्परेचर ऑलमोस्ट सिमिलर है। ऐसे एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, बायोम। सही बात है, ठीक है। और बहुत सारे बायोम को अगर आप मिला दोगे तो बन जाएगा biosphere, and biosphere is nothing but our earth. ठीक है, तो हमारे अर्थ को ही बायोस्फीयर बोल देते, तो हमारे जितने भी बायो, बायोम है सबको मिलाकर हम लोग क्या बोलते थे, बायोस्फीयर। सही बात है, ठीक है। तो देखो कितना इंटरेस्टिंग था, हम लोग ने बात शुरू की थी एक सेल से, एक छोटे से सेल से, और हम लोग पूरे अर्थ तक आ गए। कितना इंटरेस्टिंग है, सही बात है, ठीक है। समझ में आई बात, इतना समझ में आ गया। सो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया है कि बायोम क्या होता है, बायोस्फीयर क्या होता है और ये सारी चीजें कहाँ गया, हाँ ये सब समझ में आ गया है, ठीक है, कि ऑर्गेनिज्म क्या है, पॉपुलेशन क्या है। पॉपुलेशन का डेफिनेशन पढ़ाऊंगा अभी, वापस पढ़ाऊंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। बट पॉपुलेशन क्या होता है वो समझ में आ गया, सही बात है। फिर कम्युनिटी क्या होती है वो समझ में आ गया। फिर आपके इकोसिस्टम क्या होता है, मेन इकोसिस्टम है वो समझ में आ गया, सही है। फिर इकोसिस्टम के बाद हम लोग ने पढ़ा इकोलॉजी, इकोलॉजी समझ में आ गया, किसने वर्ड दिया था ये आप लोगों को पता होना चाहिए, एमसीक्यूज में कभी भी पूछ लेता है, सही है, एमसीक्यू में कभी भी पूछ लेता है कि किसने ये टर्म दिया इकोलॉजी, तो आपको नाम याद आना चाहिए अर्नेस्ट हैकल, ठीक है। और उसके बाद इकोलॉजी क्या है, ecology is the study of interaction between biotic and biotic और बायोटिक और एबायोटिक, ठीक है। बायोटिक बायोटिक या बायोटिक एबायोटिक के बीच का जो इंटरेक्शन है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज इकोलॉजी, सही बात है। फिर हम लोग ने पढ़ा बायोम एंड बायोस्फीयर, ठीक है। सो आई होप आप लोग को इतनी चीजें जो मैंने समझाई है, पढ़ाई है, वो समझ में आ गई होंगी। Now let's move on to main chapter, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं बच्चों, आखिरकार इस पूरे के पूरे लेसन में हमें पढ़ना क्या क्या है। organisms and population में सबसे पहले हम लोग ऑर्गेनिज्म की ही बात करेंगे और ऑर्गेनिज्म के अडेप्टेशन की बात करेंगे। देखो ऑर्गेनिज्म के अडेप्टेशन की बात करेंगे कि आखिरकार कैसे एक ऑर्गेनिज्म अलग अलग कंडीशन में अडेप्ट करता है खुद को, सही बात है, ठीक है। आप देखोगे ना हर ऑर्गेनिज्म अलग अलग तरीके का होता है, सही है। इवन अगर आप ह्यूमंस में भी देखो तो जो ह्यूमंस ना बहुत बड़े बड़े माउंटेन्स के ऊपर रहते हैं उनके अंदर आरबीसी का नंबर ज्यादा होता है। आरबीसी पता है ना आप लोग को, रेड ब्लड सेल। तो जो ऐसे ह्यूमंस जो माउंटेन्स के ऊपर रहते हैं बचपन से वहां पे रहते हैं, उनके बॉडी के अंदर आरबीसी का नंबर ज्यादा होता है। जो फ्लैट लैंड पे रहता है उनके अंदर आरबीसी का नंबर कम होता है एज कंपेयर टू देम। समझ में आ रही बात, ठीक है। सो ऐसे बहुत सारे अडेप्टेशन हम लोग को पढ़ने हैं इस वाले टॉपिक में, कौन से आपके ऑर्गेनिज्म वाले टॉपिक में। तो क्या है टॉपिक का नाम, adaptation of organism with abiotic factor. Abiotic factor के साथ वो कैसे खुद को अडेप्ट कर रहे हैं, that is we going to we going to study in this topic. उसके बाद नेक्स्ट हम लोग चालू करेंगे बच्चों पॉपुलेशन के बारे में, जो आई गेस हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में चालू करेंगे ये वाला।
ठीक है, ये हम लोग अभी चालू करेंगे, टेंशन मत लो, इसे हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के लिए रखेंगे पॉपुलेशन का। और लास्ट बहुत इंपॉर्टेंट हम लोग को पढ़ना है बच्चों, population interaction, most important population interaction की एक पॉपुलेशन दूसरे से कैसे इंटरैक्ट कर रही है, कैसा इंटरैक्शन हो रहा है, किसी का उस इंटरैक्शन में किसका फायदा हो रहा है, किसका नुकसान हो रहा है, समझ रहे हो, ठीक है, किसका फायदा किसका नुकसान, तो उसके हिसाब से हम लोग पॉजिटिव नेगेटिव देंगे। जैसे मान लो मेरे सर में जुएं लग गई, सही है, ठीक है, मेरे सर में जुएं लग गई, अब जुएं क्या कर रही है कि मेरे जो बॉडी है उससे ब्लड को खींच रही है, ठीक है, ब्लड को पी रही है, तो उसके लिए तो भैया पॉजिटिव इंटरेक्शन है, उसको तो बड़ा मजा आ रहा है, उसको खाना मिल रहा है, पर मेरे लिए क्या है, नेगेटिव है ना भैया, क्योंकि मुझे क्या बीमारी कॉज हो रही है उसके वजह से बहुत सारी अलग अलग तकलीफें हो सकती है, सही है, तो उसके लिए पॉजिटिव इंटरेक्शन है, पर मेरे लिए क्या है, नेगेटिव इंटरेक्शन है। ऐसे बड़ी ढेर सारी इंटरेक्शन हम लोग इस टॉपिक में पढ़ेंगे, टेंशन मत लो, मजा आएगा पढ़ने में, ठीक है। तो ये समझ में आ गया क्या क्या पढ़ना है इस लेसन में, समझ में आ गया। चलो ट्राई स्टार्ट करते हैं बच्चों हम लोग अडेप्टेशन से, ठीक है। अडेप्टेशन मतलब ये वाला टॉपिक हमारा फर्स्ट टॉपिक है ये वाला, इसे हम लोग स्टार्ट करते हैं अडेप्टेशन से। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं बच्चों अडेप्टेशन होता क्या है। अडेप्टेशन मतलब किसी भी एनवायरमेंट में खुद को अडेप्ट करना। अगर आप अडेप्ट नहीं कर पाओगे किसी भी एनवायरमेंट में तो आपकी डेथ हो सकती है, ठीक है, आपकी तो नहीं मैं चाहता हूं, पर किसी भी ऑर्गेनिज्म की बात कर रहा हूं मैं, अगर वो नेचर के हिसाब से, एनवायरमेंट के हिसाब से खुद को अडेप्ट नहीं करेगा तो उसकी डेथ हो सकती है। ये सेम चीज कहा था डार्विन अंकल ने, याद है ना डार्विन अंकल, हम लोग ने पढ़ा था थर्ड लेसन में, ठीक है, Darwin theory of natural selection. उन्होंने क्या बताया था कि ओनली फिटेस्ट कैन सर्वाइव, सही बात है, मतलब जो फिट बंदा है, जो फिट है वही क्या कर सकता है, सर्वाइव कर सकता है। अगर आप एनवायरमेंट के हिसाब से फिट नहीं हो तो आप सर्वाइव करने के लिए डिजर्व नहीं करते, सही बात है। सो, अगर आपको फिट बनना है so you have to adapt, आपको अडेप्ट करना पड़ेगा, मतलब अपने बॉडी के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस लाने पड़ेंगे जिसकी वजह से आप एनवायरमेंट के हिसाब से सर्वाइव कर सको। बात समझ में आ रही है? अब तीन प्रकार के अडेप्टेशन होते हैं। एक है बच्चों, फर्स्ट है आपका फिजियोलॉजिकल, बताऊंगा क्या होता है। दूसरा है morphological, and the third one is behavioural. तीन प्रकार के अडेप्टेशन हम लोग को देखने के लिए मिलते हैं। फिजियोलॉजिकल मतलब क्या? फिजियोलॉजिकल मतलब बच्चों आप लोग एनवायरमेंट के हिसाब से अपने बॉडी के अंदर कोई नया केमिकल जनरेट कर दो, कोई नया केमिकल रिएक्शन जनरेट कर दो, समझ रहे हो, कोई नया केमिकल रिएक्शन जनरेट कर दो जिसकी वजह से आपकी बॉडी बेटर सर्वाइव कर पाएगी एनवायरमेंट में। नाउ इसका एग्जांपल बताओ सर। देखो एवोल्यूशन में हम लोग पढ़ते हैं ना कि जब हमारा एवोल्यूशन हो रहा था तो उस टाइम पर पहले पहले ऑक्सीजन नाम की गैस अवेलेबल नहीं थी दुनिया में। दुनिया में ऑक्सीजन जैसी चीज अवेलेबल ही नहीं थी, एग्जिस्ट ही नहीं करती थी, ऐसा मान लो, ठीक है।
उसके बाद छोटे छोटे बैक्टीरियाज बने, सही बात है। फिर वो बैक्टीरियाज आगे चल के अलगी बने, ठीक है। सबसे पहले अलगी का फॉर्मेशन हुआ था। अब अलगी ने शुरू की एक process, that is nothing but a photosynthesis. पढ़ा है ना हम लोग ने फोटोसिंथेसिस क्या होता है, पढ़ा है ना आप लोग ने, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, सन की एनर्जी से और कार्बन डाइऑक्साइड एयर से लेकर हम लोग ग्लूकोज प्रोड्यूस करते हैं, पर उसका बाय प्रोडक्ट निकलता है एक गैस जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑक्सीजन। अब आज के टाइम पे आप लोगों को लगता होगा कि भैया ऑक्सीजन इतनी जरूरी गैस है, बहुत इंपॉर्टेंट गैस है ना, सही है। सो ऑक्सीजन बहुत इंपॉर्टेंट गैस है आज के टाइम पे। पर मैं आप लोगों को बता दूं, जब एवोल्यूशन हो रहा था और नेचर में पहली पहली बार जब ऑक्सीजन रिलीज हुआ उस फोटोसिंथेसिस से ना, जब वो पहली पहली बार ऑक्सीजन रिलीज हुआ तो उस टाइम पे ऑक्सीजन जहर का काम कर रहा था। मतलब उस ऑक्सीजन की वजह से बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स की डेथ होने लग रही है, समझ रहे हो, ठीक है। अब अगर आपको इन्वायरमेंट में रहना है तो आपको उस ऑक्सीजन को कुछ ऐसे यूटिलाइज करना पड़ेगा जिसकी वजह से वो जहर ना हो आपकी बॉडी में और आप सर्वाइव कर पाओ। तो ऑर्गेनिजम्स ने क्या किया, खुद के बॉडी के अंदर अडेप्टेशन लाई, अलग टाइप के केमिकल रिएक्शंस बनाए, जिससे आप अब क्या करते हैं, हम लोग उस ऑक्सीजन को यूज करते हैं सिर्फ उस ग्लूकोज को ब्रेक डाउन करने के लिए, जिससे हमको एनर्जी मिल सके। सही बात है, ठीक है। तो देखो एक हार्मफुल गैस को अभी उस टाइम पे हमारे लिए हार्मफुल गैस ही थी वो, तो उस हार्मफुल गैस को हम लोग इस तरीके से मॉडिफाई कर सके, इस तरीके से खुद को अडेप्ट कर सके बच्चों, जिससे हम उस हार्मफुल गैस से बहुत अच्छा एडवांटेज ले पा रहे हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स बाद में डेवलप हुए जो ऑक्सीजन को लेकर खुद के क्या कर सकते हैं, अपने बॉडी के एनर्जी का प्रोडक्शन कर सकते हैं। सो, हमने केमिकल रिएक्शन जनरेट की अपने अंदर, तो इसको हम लोग क्या कह सकते हैं, it is a physiological adaptation. फिर बच्चों मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन मतलब क्या, आप अपने बॉडी के अंदर, अपने मॉर्फोलॉजी के अंदर, मॉर्फोलॉजी मतलब समझते हो ना, अपने बॉडी के स्ट्रक्चर के अंदर अगर आप कुछ चेंजेस ला रहे हो, कोई डिफरेंस ला रहे हो, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, it is a morphological adaptation. जैसे कैमल का एग्जांपल ले लो, अब कैमल हमेशा देखो रेत पे चलता है, सैंड में चलता है ना हमेशा वो, तो राजस्थान में रेगिस्तान के इधर, ठीक है। तो देखो अगर आप उसके पैर देखोगे ना, पैर, तो वो बहुत ही ज्यादा ऐसा फ्लैट हो चुके हैं, उसके पैर हमेशा से फ्लैट होते हैं। अब ऐसा क्यों? जितना ज्यादा उसका पैर फ्लैट होगा उतने कम चांस होंगे कि उसका जो पैर है वो रेत के अंदर धंस जाएगा। अगर उसका पैर नॉर्मल अपने जैसा होता तो अपना पैर जो अपना जो पैर है ना वो रेत के अंदर धंस जाता बच्चों, समझ रहे हो। पर उसका क्या होता है, ऐसे पैर ऐसा फ्लैट जैसा होता है, जिसकी वजह से उसका जो सरफेस एरिया है उसके पैर का वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से प्रेशर कम लगता है और वो उस रेत के ऊपर आराम से चल पाता है। समझ में आ रहा है, ठीक है। तो मतलब उसने अपने बॉडी के अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस किए हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस किए हैं। समझ में आई बात, क्लियर है? खुद को अडेप्ट किया है उस हिसाब से, सही है। पढ़ा होगा ना आप लोग ने बचपन में कि जब एरिया बढ़ता है तो प्रेशर कम हो जाता है, जब प्रेशर बढ़ता है तो एरिया कम हो जाता है, ऐसा कुछ पढ़ा होगा आप लोग ने, ठीक है। हम लोग पढ़ते थे स्कूल बैग का एग्जाम्पल लेके कि अगर मान लो जो स्कूल बैग की जो स्ट्रिप होती है जो हम लोग ऐसे लेके जाते हैं यहाँ पे, तो वो इतनी मोटी क्यों होती है? क्योंकि बच्चों वहां पे एरिया ज्यादा होता है। अगर वहीं मैं उसको एकदम पतला कर दूं तो आपके बैग में इतना वेट होगा ना, अब वहां पे पतला हो गया, एरिया कम हो गया, तो प्रेशर इंक्रीज जाएगा, जिसकी वजह से आपके शोल्डर पर निशान आ सकते हैं बच्चों, समझ रहे हो। तो उसका एरिया कम हो जाएगा वहां पे। ऐसा ऐसा हम लोग बहुत चीज पढ़ते थे, ठीक है। तो मॉर्फोलॉजी समझ में आ गया, मतलब आप अपने बॉडी के अंदर कुछ चेंजेस ला रहे हो जिससे आप अडेप्टेशन कर पा रहे हो बेटर तरीके से इन्वायरमेंट में।
और थर्ड इज बिहेवोरियल। बिहेवोरियल मतलब क्या, आप अपने बिहेवियर में कुछ चेंजेस ला रहे हो, आप अपने बिहेवियर में कुछ चेंजेस ला रहे हो अकॉर्डिंग टू एनवायरमेंट। अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, कुछ साइबेरियन बर्ड्स होती है, ठीक है, साइबेरिया में रहती है, साइबेरिया रशिया के एक जगह है जहां पे बहुत ठंड पड़ती है बच्चों, वहां का temperature minus thirty minus thirty five degree Celsius होता है, बहुत ठंड पड़ती है वहां पे, ठीक है। तो जब साइबेरियन बर्ड्स को एग ले करना होता है, ठीक है, जब उनको अंडा देना होता है ना, तो वो रशिया से माइग्रेट कर करके कर करके वो इंडिया आते हैं। रशिया से माइग्रेट माइग्रेट करके वो कहाँ आते हैं, इंडिया में आते हैं और इंडिया में एग ले करते हैं। समझ में आ रही बात, ठीक है। सो उन्होंने क्या किया, अपने बिहेवियर में चेंज लाया, जिसकी वजह से वो क्या कर पा रहे हैं, सर्वाइव कर पा रहे हैं। अब साइबेरिया में अगर वो अंडा दे देंगे, बच्चा दे देंगे अपना, तो वहां उस, उनका बच्चा वहां पे सर्वाइव नहीं कर पाएगा क्योंकि इतनी ज्यादा ठंड होती है वहां पे, समझ रहे हो। तो ये वहां पे आते हैं। इंडिया में शायद भरत भरतपुर नाम की जगह है, कोई एक नेशनल पार्क है भरतपुर नाम का, वहां पे वो लोग आते हैं। सही बात है। So it is a behavioural change. तो ऐसे तीन प्रकार के अडेप्टेशन आपको देखने के लिए मिलेंगे, सही बात है। Now next next move. अब अच्छा, ये छोटा सा ग्राफ दिया हुआ है बच्चों आपकी बुक में, इसको ग्राफ को थोड़ा सा समझते हैं हम लोग। एक छोटा सा ग्राफ है, हाँ ठीक है, यहाँ पे कुछ लिखना भूल गया हूं मैं। यहाँ पे बच्चों, यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, इस जगह पे टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे क्या है, रेनफॉल, रेनफॉल इन सेंटीमीटर, सही बात है, ऐसे इंक्रीज हो रहा है, सही बात है, ठीक है। अब देखो क्या है, यहाँ पे कुछ एरियाज के नाम दिए हुए हैं, वही तुम लोगों को मुझे समझाना है। देखो ध्यान से समझोगे समझ में आ जाएगा। डेजर्ट कैसा एरिया होता है, डेजर्ट आप लोगों ने सुना है ना, रेगिस्तान क्या होता है, रेगिस्तान ऐसा एरिया होता है बच्चों जहां पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है, टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, पर वहां पर बारिश बहुत कम होती है, सही बात है। तो देखो अगर आप इस एरिया को देखोगे, ये वाला एरिया ठीक है ना, जो मैं व्हाइट कलर एक काम करते हैं दूसरा कलर यूज करते हैं, हाँ चलो ये वाला एरिया दिख रहा है। अब अगर आप इसको देखोगे ध्यान से, ठीक है, तो यहां पे देखो टेम्परेचर ज्यादा है, टेम्परेचर ट्वेंटी के अबव टेम्परेचर जा रहा है, पर अगर आप रेनफॉल देखोगे तो रेनफॉल 50 सेंटीमीटर से भी कम हो रही है, ठीक है, रेनफॉल जो है वो आपका 50 सेंटीमीटर से भी कम हो रही है। तो इस एरिया को मैंने क्या नाम दिया है, डेजर्ट। तो डेजर्ट एक ऐसा एरिया है बच्चों जहां पे टेम्परेचर काफी ज्यादा होता है पर रेनफॉल बहुत ही कम होती है। ऐसे जगह को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों, डेजर्ट एरिया। फिर बच्चों यहाँ पे दिया हुआ है, देख रहे हो, ये देख रहे हो, ये एरिया देख रहे हो। अब देखो यहाँ पे डेजर्ट बहुत ही कम है, ये सारे के सारे ऑलमोस्ट अलग अलग इकोसिस्टम की बात हो रही है, यहाँ पे अलग अलग इको सिस्टम की बात हो रही है, सही बात है, ठीक है। एक इकोसिस्टम यहाँ पे देखो, अब देखो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो टेम्परेचर बहुत कम है। टेम्परेचर देखो minus five, minus ten, minus fifteen तक चला गया, लेकिन बारिश भी ऑलमोस्ट थोड़ी ज्यादा, देखो डेजर्ट से थोड़ी ज्यादा बारिश हो रही है, बट ऑलमोस्ट बारिश बहुत कम है, हंड्रेड वन फिफ्टी के बीच में ही बारिश है, देख रहे हो बारिश जो है वो हंड्रेड वन फिफ्टी के बीच में ही है। इस एरिया को हम लोग बोलते हैं बच्चों आर्टिक या फिर एल्पिनो टुंड्रा। आर्टिक एल्पिनो टुंड्रा मतलब क्या, ऐसे जंगल, ऐसे फॉरेस्ट जहां पे बहुत ज्यादा टेम्परेचर है, बहुत ज्यादा है, पर वहां पे बारिश भी इतनी ज्यादा नहीं होती, हमेशा बर्फ पड़ती है पर बारिश इतनी ज्यादा नहीं होती है। अब इसका एग्जाम्पल आप साइबेरिया ले सकते हो, साइबेरिया, ठीक है, साइबेरिया आप दे सकते हो, वहां पे इतनी ज्यादा ठंड पड़ती है पर वहां पे बारिश बहुत ही कम होती है, सही बात है। तो ये जो आर्टिक टुंड्रा है, टुंड्रा मतलब क्या, एक एरिया है, ऐसी जगह जहां पे बारिश कम होगी, टेम्परेचर भी बहुत कम होगा, तो ये this is a tundra. Now next, okay next देखो बच्चों, ये है आपका ग्रासलैंड। देखो इसको दूसरे कलर से बनाया जाए, रेड से बनाते हैं, ठीक है। ये है आपका ग्रासलैंड। अब ग्रासलैंड ऐसी जगह है, गलत बना दिया, ये देखो ये जो रेड से मैंने बनाया है ये आपकी ग्रासलैंड है। अब देखो यहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा है, टेम्परेचर भी अच्छा खासा है, पर यहां पर देखो बारिश भी थोड़ी ज्यादा हो रही है। बारिश डेजर्ट के मामले में थोड़ी ज्यादा बारिश हो रही है, लेकिन इतनी भी ज्यादा बारिश नहीं है, थोड़ा ही बारिश ज्यादा हो रहा है, जिसके वजह से यहां पर बड़े बड़े प्लांट नहीं उग पाते, ठीक है, बड़े बड़े ट्रीज नहीं उग पाते, छोटे छोटे ग्रास ही उग पाते हैं। That's why it is known as grassland. समझ में आ रही बात, ठीक है, जहां पर टेम्परेचर भी अच्छा खासा होगा और बारिश भी हल्की फुल्की ज्यादा ही होगी। समझ में आई बात। नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट ये देखो ऑरेंज कलर वाला, इसको हम लोग बोलते हैं बच्चों कॉनिफेरस फॉरेस्ट, ठीक है। ये जो है ये कॉनिफेरस फॉरेस्ट क्या है, जहां पे टेम्परेचर इतना ज्यादा नहीं है, टेम्परेचर इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन बारिश काफी ज्यादा हो रही है। देखो 350 से 400 सेंटीमीटर तक यहाँ पे बारिश होती है। तो इसका एग्जांपल आप शिमला दे सकते हो। शिमला गए हो कभी, गए रहोगे तो देखे रहोगे, या फिर फॉरेस्ट में फोटो में देखे रहोगे। शिमला का जो फॉरेस्ट होते हैं वहां पे ठंडी अच्छी खासी रहती है, ठीक है, ऑलमोस्ट 10-12 टेम्परेचर होता है, फिर कभी कभी सात आठ टेम्परेचर भी हो जाता है, सात आठ डिग्री टेम्परेचर भी हो जाता है, पर वहां पर अच्छी खासी अच्छे खासे कंडीशन में वहां पे आप लोगों को बारिश देखने के लिए मिलती है, सही है। तो ऐसे फॉरेस्ट को हम लोग क्या कहेंगे, it is a coniferous forest, ठीक है। जो ऑरेंज कलर बनाया मैंने इसलिए कलर नहीं कर रहा हूं, ऑरेंज कलर वाला क्या है आपका कॉनिफेरस फॉरेस्ट। बात समझ में आई है, गुड। इसका एग्जाम्पल शिमला दे दो, शिमला, ठीक है, समझ जाओगे। वहां पे जो पेड़ होते हैं वो सारे के सारे कॉनिफेरस फॉरेस्ट के अंदर आएंगे। फिर नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं बच्चों, अब कौन सा कलर लें, ब्लू ही रहने देते, एक को ब्लू ही रहने देते, ये वाला, this is the temperate forest.
This is the temperate forest. अब टेम्परेट फॉरेस्ट में देखो टेम्परेचर भी अच्छा खासा है और बारिश भी अच्छी खासी है, तो ये वो फॉरेस्ट है बच्चों जो नॉर्मली आपको प्लेटू पर मिलते हैं। जैसे अगर आप महाराष्ट्र में घूमोगे, ठीक है, तो आप रत्नागिरी साइड जाओगे, पुणे साइड जाओगे, तो वहां पे देखो बहुत सारे घाट है, तो वहां पे जो फॉरेस्ट मिलेंगे वो फॉरेस्ट किसके अंदर आएंगे बच्चों, आपके टेम्परेट फॉरेस्ट, टेम्परेट फॉरेस्ट में आएंगे, जहां पे बारिश भी अच्छी खासी होती है और टेम्परेचर भी अच्छा खासा होता है। सही बात है, ठीक है। So this this is the temperate forest, सही बात है। और लास्ट अपने आते हैं, इन्हें हम बनाते हैं कौन से कलर से, व्हाइट कलर से बनाते हैं। चलो ये वाले, this is the tropical forest. ये कौन सा एरिया है बच्चों, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, जहां पे सबसे ज्यादा टेम्परेचर भी होता है और सबसे ज्यादा बारिश भी होती है। These are the tropical forest, या फिर इन्हीं को ये बच्चों हम लोग रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं, इन्हें हम लोग रेन फॉरेस्ट भी कहते हैं, जहां पे बहुत बारिश होती है, कभी बारिश हो जाती है, सही है, और टेम्परेचर भी अच्छा खासा होता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप दे सकते हो अमेज़न फॉरेस्ट का। अमेज़न देखा रहेगा ना आप लोगों ने, कहाँ पे है, ब्राजील में अमेज़न फॉरेस्ट, ठीक है। तो अमेज़न फॉरेस्ट बहुत ऐसी जगह है जो इक्वेटर के ऊपर पड़ती है एक्चुअल में वो, जिसकी वजह से वहां पे टेम्परेचर भी अच्छा खासा रहता है और बारिश भी बहुत ज्यादा वहां पर होती है। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया बच्चों। चलो अब नेक्स्ट और छोटे छोटे चीजों पे बढ़ते हैं। अब आप पढ़ेंगे अपने एबायोटिक फैक्टर, ठीक है। चार एबायोटिक फैक्टर अपने को पढ़ने हैं, पहले अपन बता ही देता हूं मैं आप लोगों को, ठीक है। अब हम लोग को पढ़ना है बच्चों एबायोटिक फैक्टर्स के बारे में जो आपके बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और अगर वो नहीं होंगे, अगर वो नहीं होंगे तो कोई भी ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर पाएगा। समझ में आई बात, ठीक है। और बायोटिक एबायोटिक फैक्टर ही डिसाइड करते हैं, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, एबायोटिक फैक्टर ही डिसाइड करते हैं कि कौन सा ऑर्गेनिज्म इस एरिया में रहेगा। अब ये कैसे होगा, देखो मान लो टेम्परेचर बहुत बढ़ गया, तो क्या वहां पे पोलार बियर रह सकता है? नहीं रह सकता। पोलार बियर भैया पोलार में रहेगा ना, जहां पे माइनस माइनस डिग्री टेम्परेचर हो, तो वो तो डेजर्ट में नहीं आ सकता। तो एबायोटिक फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एबायोटिक फैक्टर वैरी करेंगे, चेंज होंगे, तो ऑर्गेनिजम्स भी वहां पे ऊपर नीचे हो सकते हैं। सही बात है, ठीक है। तो चार एबायोटिक फैक्टर पढ़ेंगे आप लोगों को, मैं लाइन से बता रहा हूं। सबसे पहला हम लोगों को पढ़ना है बच्चों टेम्परेचर, ठीक है। सबसे पहला हम लोग क्या पढ़ना है, temperature. Temperature is the most important, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है आपका, टेम्परेचर है, ठीक है। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट वाला कौन सा था, वाटर, हाँ भूल गया था, सॉरी। नेक्स्ट वाला है आपका water. Water is the second most important. देखो मोस्ट, ठीक है लिख रहा हूं, देखो मैं जो यहाँ पे लाइन से बता रहा हूं आप लोगों को, जिस ऑर्डर में बता रहा हूं वो ऑर्डर है इंपॉर्टेंस की, ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस।
ऑर्डर ऑफ इंपॉर्टेंस मतलब कौन ज्यादा इंपॉर्टेंट है और कौन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। वो भी इंपॉर्टेंट है बाकी के भी, पर ज्यादा कौन इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। सबसे इंपॉर्टेंट कौन है आपका? टेम्परेचर, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, it is the most important, सही बात है, ठीक है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कौन है आपका? टेम्परेचर। सेकंड नंबर पे आता है आपका वाटर, थर्ड नंबर पे आता है बच्चों आपका लाइट, सही है। टेम्परेचर और लाइट के सोर्स एक ही है हमारे सूरज दादा, सही है। और लास्ट आपका आता है, फोर्थ आपका आता है सॉइल। ये चार एबायोटिक फैक्टर है, ये चार एबायोटिक फैक्टर है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनकी वजह से वैरी कर सकता है, इनके वजह से आपके जितने भी ऑर्गेनिज्म है, जितने भी इकोसिस्टम है वो बनते हैं। इकोसिस्टम बनने का मेन है आपका एबायोटिक फैक्टर। अगर एबायोटिक फैक्टर नहीं रहेगा तो इकोसिस्टम नहीं बनेगी। चलो आ जाओ, एक एक करके सबको पढ़ेंगे, थोड़े थोड़ी बातें करेंगे सबके बारे में। देखो सबसे पहला हम लोग पढ़ेंगे टेम्परेचर। टेम्परेचर मोस्ट इंपॉर्टेंट, सही है, मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है। सब most important factor is temperature. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है आपका? टेम्परेचर ही है, सही है। उसके बाद देखो, अब देखो टेम्परेचर इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे मैंने आपको बताया कि पोलार बियर, जो पोलार बियर है वो हमेशा पोलर रीजन में ही मिलेगा, नॉर्थ पोल साउथ पोल में मिलेगा आपको, सही है। आपको वो कहीं भी ऐसे गोवा के बीच पे तो घूमते हुए नहीं मिल जाएगा, समझ में आ रही बात, ठीक है। सो टेम्परेचर बहुत ज्यादा वेरी करता है अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के लिए। जैसे जो मैंगो है, ठीक है, अब मैं बोलूं कि मैंगो अगर मैं पोलर एरिया में जाके उगाऊं तो नहीं उगेगा, क्योंकि वो गर्म जगह पे उगता है। वैसे ही जो एप्पल है, एप्पल यहाँ पे नहीं उगेगा, मुंबई में नहीं उगेगा, क्यों? क्योंकि वो अगर ठंडे जगह पे उगता है, समझ रहे हो। तो टेम्परेचर बहुत ज्यादा वेरी कर सकता है बच्चों ऑर्गेनिजम्स के टाइप्स पे, स्पीशीज के टाइप्स पे। कौन सा स्पीशीज का ऑर्गेनिज्म कहाँ रहना चाहिए वो कौन डिसाइड करेगा, ज्यादा टेम्परेचर, सही बात है। तो यहाँ पे मैंने एग्जांपल दिखा बच्चों आप लोगों को, टूना फिश, ठीक है, टूना फिश नाम की एक फिश होती है, वो हमेशा ट्रॉपिकल एरिया में ही पाई जाती है। अगर वो उस एरिया से आगे पीछे हुई तो उसकी डेथ हो सकती है, सही बात है, ठीक है। वैसे ही मैंगो का एग्जांपल दिया मैंने, mango never grown in the polar region, ये कभी भी बच्चों पोलार रीजन में नहीं उगेंगे, सही बात है, ठीक है। अच्छा, दो वर्ड यहां पे दिए हुए हैं, एक यूरोथर्मल, ठीक है, और एक है बच्चों स्टीनोथर्मल। अब इनके मतलब क्या है, देखो बहुत सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो एक वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर में एग्जिस्ट कर सकते हैं। जैसे ह्यूमन, इंसानों की अगर मैं बात करूं तो इंसान आपको साइबेरिया में भी मिलेगा। अगर आप रशिया साइबेरिया में जाओगे तो वहां पे भी आपको इंसान मिल जाएंगे, इंसान की बस्तियां मिल जाएंगी, मतलब उतने माइनस टेम्परेचर पे इंसान सर्वाइव कर सकता है। और तो और इंसान आपको बच्चों थार डेजर्ट में भी मिल जाएगा। थार डेजर्ट हमारे राजस्थान में ना, तो वहां का टेम्परेचर 40, 45, 50 तक चला जाता है, वहां पे भी आपको इंसान मिलेंगे। तो इंसान ऐसे स्पीशीज है बच्चों जो एक वाइड वैरायटी ऑफ टेम्परेचर को सस्टेन कर सकते हैं, झेल सकते हैं, सही बात है। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो एक वाइड वैरायटी ऑफ टेम्परेचर को झेल सके उन्हें हम लोग कहते हैं बच्चों यूरोथर्मल, ठीक है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, यूरोथर्मल। और ऐसे ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो नहीं झेल पाएंगे भैया, जिनको थोड़ा सा भी एक दो टेम्परेचर भी ऊपर नीचे हुआ तो उनकी डेथ हो सकती है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग कहते हैं स्टीनोथर्मल। समझ में आ गया यूरोथर्मल क्या होता है, स्टेनोथर्मल क्या होता है? लिख दूं यहां पे, लिख दूं यूरोथर्मल मतलब sustain sustain wide range of temperature, wide range of temperature, समझ रहे हो? माइनस थर्टी से लेके फोर्टी या फिफ्टी डिग्री तक, समझ रहे हो? यहां से लेके इतने डिग्री तक ये टेम्परेचर सस्टेन कर सकते हैं। इंसान दे एग्जाम्पल दे देना ह्यूमंस का, ह्यूमन से और भी बहुत सारे ऑर्गेनिज्म से। मैमल्स जो है ना, इनके पास ये होम्योथर्मिक ब्लड होता है ना, इनके पास वार्म ब्लडेड होते हैं ये। और स्टीनोथर्मल मतलब क्या, इसका जस्ट अपोजिट है बच्चों, जो वाइड रेंज तक नहीं सह पाते, जो एकदम छोटे रेंज में रह सकते हैं। जैसे पोलार बियर, पोलार बियर को अगर पकड़ के लेके आऊंगा किसी भी एरिया में तो उसकी डेथ हो जाएगी। सही बात है, ठीक है। तो टेम्परेचर हो गया। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों। अच्छा, एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ग्लोबल वार्मिंग। आपकी बुक में भी दिया हुआ है और आप लोगों ने इसके ऊपर बचपन में प्रोजेक्ट भी बनाया होगा, ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है ये ना वो, ठीक है। तो मैं आप लोगों को समझाता हूँ ग्लोबल वार्मिंग होता क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती है, वो भी थोड़ा थोड़ा आपको समझाता हूँ, ठीक है। ध्यान से सुनो। देखो एक बात समझो कि हमारी अर्थ वर्क कैसे करती है। मान लो ये आपकी अर्थ है, पृथ्वी, हमारी पृथ्वी, ठीक है, ऐसा राउंड नहीं होती पृथ्वी, थोड़ी सी ऐसी है। तो मान लो दिस इज our अर्थ और यहाँ पे है हमारे सूरज मामा, ठीक है, ये हमारे सूरज दादा, सही है। अब देखो होता क्या है कि हमारे सूरज से जो वेव्स आती हैं, जो एनर्जी की वेव्स आती है, लाइट वेव्स आती हैं, होता क्या है नॉर्मली, तो मिटाता हूं अच्छे से बनाते हैं अपन। होता क्या है बच्चों कि वो सूरज से आके, सूरज से आके आपके अर्थ पे पड़ती है, ठीक है, वो लाइट आपके अर्थ पे पड़ती है और जैसे ही पड़ती है बच्चों वो वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है स्पेस में, समझ रहे हो। तो जो भी लाइट या फिर जो भी एनर्जी आपके सन से आपके अर्थ पे पड़ रही है, समझ रहे हो, और यहां से आपके अर्थ पे पड़ रही है, वो डायरेक्टली क्या हो जाती है, अर्थ पे लड़ने के बाद डायरेक्टली रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है। कहां चली जाती है, वो स्पेस में चली जाती है, सही बात है। और ऐसे हमारी बॉडी का, हमारे सन का, अर्थ का जो टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट कम रहता है, सही बात है। अब यहां पे आते हैं लोग, बहुत सारे लोग जिन्होंने इंडस्ट्री बढ़ा दी है बड़ी बड़ी, ठीक है, जिन्होंने बहुत सारे कचरे फैला दिए हैं, गंद फैला दिए हैं, जिसकी वजह से बढ़ रहा है पॉल्यूशन। ये जिसकी वजह से क्या बढ़ रहा है बच्चों, पॉल्यूशन बढ़ रहा है। अब पॉल्यूशन के बढ़ने की वजह से कुछ गैस का नंबर इंक्रीज हो गया बच्चों। जैसे हम लोग ने पेड़ बहुत काट दिए, अब पेड़ क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर ले लेता है, सही बात है, और कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल कम करता है, सही है। तो हम लोग ने पेड़ काट दिया, इंडस्ट्रीज लगा दी, गाड़ियां चला रहे हैं हम लोग, जिसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ते जा रहा है, सो कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल बढ़ रहा है। और बहुत सारी गैसेस होती है जैसे SO2, NO2, समझ रहे हो। तो ये जो गैसेस है बच्चों, ये बहुत ज्यादा बढ़ रही है हमारे अर्थ के ऊपर। इन गैसेस को हम लोग कहते हैं ग्रीन हाउस गैसेस, ठीक है। इन गैसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, these are the ग्रीन हाउस गैसेस, समझ रहे हो, ये क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस। अब ये ग्रीन हाउस गैसेस करती क्या है, देखो मान लो यहाँ पे अब इस सरफेस पे बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हो गया है, तो जैसे ही सन से लाइट आई आपके अर्थ पे, ठीक है, जैसे ये लाइट आई और जैसे ही रिफ्लेक्ट बैक होने वाली थी, CO2 ने क्या किया, उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया अपने अंदर, समझ रहे हो, CO2 ने क्या किया, उस लाइट को एब्जॉर्ब कर लिया। अब लाइट एब्जॉर्ब हो गया, मतलब जो हीट आ रहा था सन से वो हीट आपका अर्थ पे ही ट्रैप हो गया और वो स्पेस में नहीं जा पाया, समझ रहे हो। मोस्ट ऑफ द जो हीट है वो क्या हो गया, CO2 ने ट्रैप कर लिया आपके अर्थ के ऊपर, और वो क्या हुआ, आपके वापस स्पेस में रिफ्लेक्ट बैक नहीं हो पाया, जिसकी वजह से आपके अर्थ का टेम्परेचर क्या हो गया, राइज हो गया, समझ रहे हो। तो नाम से हम लोग को पता चल रहा है, देखो नाम क्या है, ग्लोबल। ग्लोबल मतलब क्या है, ग्लोब, हमारा अर्थ, हम लोग बोलते हैं ना हमारे अर्थ को ग्लोब बोलते हैं, ग्लोब इज वार्मिंग, मतलब हमारा अर्थ क्या हो रही है बच्चों, गर्म हो रही है, वार्म हो रही है। ऐसा माना जाता है कि हर 10 साल में, हर 10 ईयर्स में ऑलमोस्ट 1.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ रहा है हमारे अर्थ का। अब आप बोलोगे सर इतना सा बढ़ रहा है, क्या दिक्कत है इससे? देखो दिक्कत यह है बच्चों कि आप लोगों ने देखा होगा जो पोलर एरिया है, साउथ पोल नॉर्थ पोल, वहां पे बहुत ज्यादा आइस जमी हुई है, सही है। हम लोग सुनते हैं ना कि हमारे अर्थ पे जो भी 100% जो वाटर है उसमें से 97% वाटर खारा पानी है, समुद्र का पानी है जो हम लोग पी नहीं सकते। सिर्फ 3% वाटर हम लोग पी सकते हैं, और उस 3% वाटर में भी बच्चों जो 2.7% वाटर है वो कहाँ जमा हुआ है, आइस में जमा हुआ है। तो मतलब सिर्फ अवेलेबल कितना है पीने के लिए, 0.3%। इस 0.3% पानी में पूरी दुनिया पानी पी रही है, पूरी दुनिया कितने परसेंट में पानी पी रही है, 0.3% में पानी पी रही है, समझ रहे हो, ठीक है। तो कितना ज्यादा हो सकता है वाटर का क्वांटिटी। और और तो और ये जो 2.7% वाटर है, इतना सारा वाटर क्या हुआ है, जमा पड़ा हुआ है। अब अगर टेम्परेचर बढ़ेगा, अगर टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो ये बर्फ क्या होगी, पिघलने लगेगी। अगर बर्फ पिघलेगी तो आपके ओशंस का जो लेवल है वो क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा ना, क्योंकि जो भी बर्फ पिघल रही है वो कहाँ आ रही है, पिघल पिघल के आपके ओशन में आएगी, ओशन का लेवल बढ़ने लगेगा, जिसकी वजह से जितने भी कंट्रीज हैं जो मतलब जिनका ओशन के पास ये है सी शोर है, उन वो डूबने के ये आ सकती है, डूबने में प्रॉब्लम आ सकती है उनके अंदर, समझ रहे हो, ठीक है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स है आपके ग्लोबल वार्मिंग की, समझ में आई बात। नेक्स्ट चलो वाटर के पास, वाटर में क्या क्या देखना है, देखो वाटर ऐसी चीज है जहां पे हमारी लाइफ ओरिजिनेट हुई थी। हमारी लाइफ कहाँ ओरिजिनेट हुई थी, वाटर के अंदर ही ना। वाटर के अंदर सबसे पहला सेल बना था प्रोटोप्लाज्म नाम का, सही है। और हमारी जिंदगी बिना वाटर के नहीं चल सकती। हम दिन में 3 से 4 लीटर पानी पीते हैं ना, पीना ही चाहिए। तो बिना वाटर के हमारी जिंदगी नहीं चल सकती, चाहे कोई भी ऑर्गेनिज्म हो, सही बात है। वाटर का क्या क्या इंपॉर्टेंट होना चाहिए भैया, वाटर का पीएच सही होना चाहिए। पीएच समझते हो ना आप लोग, एसिडिटी बेसिसिटी। फिर केमिकल कंपोजिशन, वाटर के अंदर कौन कौन सी चीजें प्रेजेंट है, कौन से आयन है, मिनरल्स है, वो सारी चीजें। टेम्परेचर कैसा है और वाटर का, और सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन कितनी है। अब सॉल्ट कॉन्सेंट्रेशन अलग अलग हो सकती है बच्चों। जैसे फ्रेश वाटर जो होता है, जो हमें नदियों वदियों से मिलता है, उसके अंदर 5 पीपीटी से भी कम कॉन्सेंट्रेशन होता है आपके वाटर का, सॉल्ट का, सॉरी। 5 पीपीटी मतलब क्या, Parts per thousand, parts per thousand, ठीक है। सो पार्ट्स पर थाउजेंड, पांच पीपीटी से कम कॉन्सेंट्रेशन वाटर सॉल्ट का होता है आपके फ्रेश वाटर के अंदर, सही बात है। फिर मैं अगर सी वाटर की बात करूं तो इसमें 30 टू 35 पीपीटी होता है कॉन्सेंट्रेशन। और अगर मैं लगून्स की बात करूं, लगून देखे ना ऐसे बड़े बड़े सॉल्ट के ऐसे बड़े बड़े पहाड़ लगे हुए रहते हैं, these are the lagoons, इनके अंदर 100 पीपीटी से भी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन हो सकती है आपके सॉल्ट की, सही बात है, ठीक है। तो ये सब कुछ मैटर करता है, हम सिर्फ फ्रेश वाटर ही पी सकते हैं और कुछ नहीं पी सकते, समझ रहे हो, ठीक है। अच्छा दो चीज और है बच्चों यहाँ पे, यूरीहेलाइन और स्टीनोहेलाइन। अब इसका मतलब क्या है, देखो वही सेम चीज जो मैंने वहां पढ़ाई थी, बस यहाँ पे हम लोग सॉल्ट से रिलेट करेंगे। जो ज्यादा सॉल्टी कंडीशन के अंदर रह सकता है, ज्यादा सॉल्टी कंडीशन के अंदर सर्वाइव कर सकता है, वो क्या है आपका यूरीहेलाइन। और जो इतना सॉल्टी कंडीशन के अंदर सर्वाइव नहीं कर पाएगा उसे हम लोग स्टीनोहेलाइन कहेंगे। सिंपल सी बात है, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाओ। नेक्स्ट है बच्चों आपका लाइट। लाइट क्या है आपका, थर्ड है, थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट, और it is the same source like temperature. जहां से टेम्परेचर आ रहा है वहीं से लाइट भी आ रही है, ओ है ओ, ठीक है। जहां से लाइट आ रही है, जहां से टेम्परेचर आ रहा है वहीं से लाइट भी आ रही है, यानी आपके सन से, सही बात है। अच्छा लाइट क्यों जरूरी है, बहुत सारे रीजन देखो। अगर मैं प्लांट की बात करूं तो प्लांट में फोटोसिंथेसिस होती है, फोटोसिंथेसिस मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। फोटोसिंथेसिस जितना इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है, समझ रहे हो। अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो आपके प्लांट नहीं बनेंगे, और अगर प्लांट का खाना नहीं बनेगा तो प्लांट को हम कैसे खाएंगे, समझ रहे हो, ठीक है। प्लांट को हम कैसे खाएंगे, सिंपल सी बात है ना। अगर फोटोसिंथेसिस नहीं होगी तो प्लांट का फूड नहीं बनेगा, प्लांट सर्वाइव नहीं कर पाएगा, और प्लांट सर्वाइव नहीं करेगा तो जो हर्बीवोरस एनिमल है, जो प्लांट को खाते हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे, और जो अगर हर्बीवोरस एनिमल नहीं सर्वाइव कर पाएंगे तो जो कार्निवोरस है, जो उनको खाते हैं वो कैसे सर्वाइव करेंगे, तो पूरा फूड चेन ही खराब हो जाएगा, समझ रहे हो। सो फोटोसिंथेसिस वेरी इंपॉर्टेंट, और वो किसके वजह से हो पाती है, सिर्फ और सिर्फ लाइट के वजह से। फिर नेक्स्ट है बच्चों फोटो पीरियोडिज्म। फोटो पीरियोडिज्म मतलब क्या, आप लोग देखा होगा जो फ्लावर्स होते हैं, फ्लावर्स कब खिलते हैं, कुछ फ्लावर्स होते हैं जो दिन में खिलते हैं, कुछ फ्लावर्स होते हैं जो रात को खिलते हैं, सही है। तो उन इस चीज को हम लोग बोलते हैं फोटो पीरियोडिज्म। अब फ्लावर खिलेंगे तभी तो उनके अंदर रिप्रोडक्शन होगा, फर्स्ट लेसन याद करो, तभी तो उनके अंदर रिप्रोडक्शन होगा, तभी तो एक प्लांट की स्पीशीज बढ़ेगी, सही है। जैसे चाइना रोज होता है, इसको हम लोग हिबिस्कस बोलते हैं ना, तो वो हमेशा दिन में खिलता है। फिर जो मोगरा का प्लांट होता है वो हमेशा रात में खिलता है, समझ रहे हो। तो अलग अलग टाइम है सबका खिलने का, it is known as photoperiodism, सही बात है। फिर अगर मैं एनिमल्स में बात करूं, एनिमल्स में भैया लाइट का क्या यूज है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है बच्चों डायर्नल साइकिल। डायर्नल साइकिल मतलब क्या, आप लोग कब सोते हो कब उठते हो, वो उसको डायर्नल साइकिल बोलते हैं। हम लोग बोलते हैं ना भैया कि भाई रात के दस बज गए हैं, ग्यारह बज गए, मेरे को नींद आ रही है। इसका मतलब क्या है कि आपकी बॉडी को पता चल रहा है कि अब लाइट जा चुकी है, मतलब अब मुझे सोना है। जैसे ही सुबह होती है लाइट आ जाती है आपके एनवायरनमेंट में, तो आपकी आंख खुल जाती है और आप जाग जाते हो। सही बात है। तो ये जो सोने जागने का जो साइकिल है, जो साइकिल है ना, कभी सोना है फिर जागना है फिर सोना है जागना है, इस चीज को मेंटेन कर, कौन करता है? आपका डायर्नल साइकिल, जो लाइट की वजह से ही होती है। फिर फोरेजिंग, फोरेजिंग मतलब होता है search for food, search for food. अगर एनिमल्स को खाना ढूंढना है तो वो तो रात को नहीं ढूंढ सकते ना, दिन में ही ढूंढेंगे, तो उसके लिए भी लाइट बहुत जरूरी है। मीटिंग के लिए लाइट बहुत जरूरी है, मीटिंग समझ रहे हो, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और माइग्रेशन के लिए, माइग्रेशन मतलब यहाँ से वहां जाना है, तो उसके लिए भी लाइट बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अंधेरे में कौन घूमेगा भाई, समझ रहे हो ना। तो लाइट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स हो जाता है, थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट है। And the last most important is soil. अगर सॉइल नहीं होगा तो प्लांट ही नहीं उगेगा, सही बात है, ठीक है। सो क्या क्या इंपॉर्टेंट है देखो, नेचर ऑफ सॉइल, सॉइल का नेचर कैसा है, बहुत सारे प्रकार के सॉइल मिलते हैं, आप लोगों ने ज्योग्राफी में पढ़ा होगा ना, ब्लैक सॉइल मिलता है, सैंड का सॉइल मिलता है। ये अलग अलग टाइप्स के सॉइल क्यों है? Because they have a different water holding capacity. देखो लिखा हुआ है मैंने, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी इज बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जैसे ब्लैक सॉइल होता है तो ब्लैक सॉइल का वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होता है, जिसकी वजह से प्लांट को ज्यादा फूड, ज्यादा वाटर मिलता है, जिसकी वजह से प्लांट ब्लैक सॉइल में ज्यादा उगता है। और जो सॉइल होते हैं, सैंड होते हैं, जो हमें बीच में मिलते हैं, उनके अंदर वाटर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं होती, तो उनके अंदर कोई प्लांट ही नहीं उगता। सही बात है। इनका वेदरिंग प्रोसेस इंपॉर्टेंट होता है। वेदरिंग प्रोसेस भी आप लोगों ने बायो ज्योग्राफी में पढ़ा होगा। वेदरिंग मतलब क्या, यहाँ की मिट्टी उड़ के वहां चली जा रही है, वहां की मिट्टी यहाँ चली जा रही है, जिसकी वजह से वेदरिंग हो पा रही है। सही बात है। और लास्ट थर्ड क्या इंपॉर्टेंट है, आपका पीएच इंपॉर्टेंट है सॉइल का। और यहाँ पे मिनरल कंपोनेंट, मिनरल कंपोजिशन जो है, मतलब कौन कौन सी चीजें आपके प्लांट में है। आपके प्लांट को बहुत सारे मिनरल्स की जरूरत है, पोटेशियम, सोडियम, समझ रहे हो, कैल्शियम, तो ये सब कुछ सॉइल में रहेगा तभी तो आपके प्लांट को मिलेगा, क्योंकि रूट ही एब्जॉर्ब करेगा ना वहां से। सही बात है, ठीक है। सो यहाँ पे बच्चों आपका एब्जॉर्प्शन वाला टॉपिक खत्म होता है, एब्जॉर्प्शन नहीं सॉरी अडेप्टेशन वाला, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला जो टॉपिक है ये क्या हो गया, खत्म हो गया। Adaptation of organism with abiotic factor खत्म हो गया। तो नेक्स्ट हमें स्टार्ट करना है पॉपुलेशन, इसे अपन स्टार्ट करेंगे अगले लेक्चर से, सही है। सो आई होप आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा, मजा आया होगा। वीडियो को लाइक किए बिना कोई भी नहीं जाएगा, वीडियो को लाइक जरूर से कर देना अगर आप लोगों को मजा आया होगा तो, अच्छी अच्छी चीजें सीखने के लिए मिली होंगी तो, ठीक है। तो पॉपुलेशन वाले को नेक्स्ट में आप लोग पढ़ेंगे। और नीश करके कुछ टॉपिक है, ठीक है, नीश हैबिटाट क्या होता है उसे भी हम लोग अगले वाले लेक्चर में मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूंगा, सही बात है, ठीक है। सो आई होप आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर लेक्चर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर से करेंगे, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करेंगे, सही है। और वीडियो पे नया है तो वीडियो को, सॉरी चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करेंगे, और हमारा जो बेल आइकन है उसे भी ऑल पे सेट कर देना, ताकि कोई भी हम अगली वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको ही मिले, ठीक है, चलेगा। तो मिलते हैं अगले वाले लेक्चर में, तब तक के लिए कीप स्टडिंग।